बोपाल से भली ख़बर है कॉंग्रेस का जवाहर चौक से राजभवन तक पैदल मार्च प्रिदिश पुपराई जेपी अगरवाल और पीसे सीप कमरनाथ और वरेस्ट निता इसमें शामल होंगे एमपे में बेरुजगारी और महिला प्राज के खिलाब آج कॉंग्रेस की तरफ से प्रिदिश वाफी प्रदिशन किया जा रहा है शक्ती प्र्दिशन किया जा रहा है कानून विवस्ता को लेकर कॉंग्रेस सरकार को गिरनले के आज पूशिश करेगी तो राजभवन से ये पैदल मार्च निकाला जाएगा कानुन विवस्ता को लेकर राजभवन का कॉंग्रिस कारकरता घिराओ करेंगे जवाहर चौक से लेकर राजभवन तक पैदल मार्च निकाला जाएगा जिसमें जेपी अगरवाल, PCC चीफ कमलनाथ समेत तमाम कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता और पूरे प्रिदेश भर से पहुंची हुए कॉंग्रिस के सैकलो कारकरता भी शामिल हो रही है तो कुछी दिर में कारकरम के शिरुवात होगी, कारकरम में लगातार जो कॉंग्रिस के कारकरता हैं वो पहुंच रही है और भारी संख्या में इस वक्ते कारकरता जवाहर चौक पहुंचे हुए हैं जहां पर ये कारकरम रखा गया है कॉंग्रिस की तमाम बड़े लीडर भी लगातार कारकरण में पहुँच रहे हैं तो कारकरताओं में काफी उस्सा देखने को मल रहा है तो बिरुजगारी महिंगाई की खिलाब कॉंग्रिस की तरफ से आज एक बड़ा प्रदर्शन बुलाए गया जिसमें PCC चीफ कमर्नासे में तमाम कॉंग्रिस के वारिस नेता शामिल होंगे के अंदर सरकार की नियुतियों के खिलाब आज कॉंग्रिस ने राष्टि स्तर का अंदूलन शुरू कर दिया है और प्रतेक राज जी की प्रतेक राज़दानी में आज आज आदूलन किया जा रहा है और इसी की तहत मद्रदेश की राज़दानी भोपाल में भी तमाम कॉंग्रेस के कारकरता और पददिकारी आज उट रहे हैं इस वक्त में जवार चौक पर मौझूद हूँ जहां पर तमाम कॉंग्रेस के आला पददिकारी और कारकरता जो पूरे प्रदेश से आए हुए हैं यहां पर इखटा हो रहे हैं और तरह तरह से अपने अनोखे प्रतेशन में नज़र आ रहे हैं कोई पूरा एंपरेंट पहना हुआ है जिसमें तमाम तरह की व्रोध प्रतेशन लिखा हुआ है तो कोई हाथों में जंडा लिए यहां पर अपने नारेवाजी कर रहा है और पैसेस देनी की कोशिश कर रहा है कि आज हम सरकार के खिलाफ आंदूलन करेंगे इसके साथ महिलाएं भी बड़ी संख्या में यहां पर मौजूद है और सबसे बड़ी बात यहां पर जो व्रोध प्रतेशन का तरीका है वह भी बहत अलगा है लोग डोला को मंजीरे लेकर यहां पर आए हुए हैं और व्रोध प्रतेशन कर रहे हैं देख सकते हैं कि पूरे साजो सामान के साथ संखीत के साथ यहां पर नारेवाजी चल रही है और प्रोध प्रतेशन किया जा रहा है कि साथ तोर पर इस तरीके से आंदुलन हो रहा है आज कॉंग्रेश को इस तरह के से प्रतेशन करती निजर आएगी व्रोध बड़ा प्रतेशन कॉंग्रेश मद्यप्रदेश की राजधानी बोपाल से करने जा रही है साथ तोर पर देखा जाए कि यह चुनावी साल है भोपाल और पूरे मद्यप्रदेश में 2023 में चुनाओ है तो इस तरह से कॉंग्रेश एक जुटका पर्चे तो देगे ही साथ ही साथ चुनावी साल होने के नाते अपना एक मजबूस संदेश देने की भी कोशिश करेगी और बोपाल से समधता दुर्गेश हमारे साथ जुटके दुर्गेश लगातार आप उस जगह पर मौज़ूद है जहां पर यह कारक्रम रखा गया तस्पीरे भी लगातार हम तक महुचा रहे हैं जो कॉंग्रेश की कारकरता हैं पूरे प्रिदेश बर से कारक्रम रखा पर पहुचने फिलाल अभी की क्या कुछ से ताज़ा तस्पीरे कौन-कौन मंच पर मौज़ूद हैं अभी की क्या कुछ से तस्पीरे तस्पीरे दिखाना चाहूंगा यहां से किस तरीके से जो जवाहर चौक पर है कौंग्रेश के तमाम कारकरता एक जुट हो गए हैं और लगातार विधायकों के आने का सिल्सला भी शुरू हो चुका है मैं तस्वीरे दिखाना चाहूंगा इस तरीके से चारो तरफ आपको बड़ी तंक हमें कौंग्रेश की प्यारकरता नज़र आएंगे से मंच से एक जुटता दिखाने की यहां पर मोशिश की जा रही है कॉंग्रेस की तरब से आदर्स चुकी यहां पर अब कुछी देर में कमलनात भी आने की संकेत मिले हैं तो निशित तोर पर जब यहां पर कमलनात जाएंगे तो उनके स्पीच के बाद क्यूंकि तमाम जो कारकरता है वो पौँचे हुए कारकरताओं में उतसा भी खाफी जादा देखा जा रहा है देश-भक्ति की गाने बज़ रहे है मंच पर तमाम जो कॉंग्रेस के बड़े रीडर है वो पौँचे हुए हैं फिल्हाल कितनी संख्या में आज इस कारकरता मौजूद रहेंगे अबबुखुल आज़स देखिए, बड़ी दादाद में यहाँ पर कॉंगरेस के कार करता है। कि किस तरीकी तर पूरे प्रदेश में कॉंग्रेस एक जुट है क्योंकि चुनावी साल है और इस चुनावी साल में केंदर सरकार की नीतियों के साथ राज सरकार की भी तमाम योजनाओं और तमाम नीतियों के खिलाफ इस समय कॉंग्रेस यहाँ पर आंदोलन कर रही है प्रदशन कर रही है लेकिन यहाँ पर आप कुछी दिर में जैसे ही कमलान आते हैं और उनके बाशन के बाद फिर यहाँ पर राजबवन की तरफ कूछ किय जाएगा जी को तमाम कॉंग्रेस कार करता हूं की बीच में आप मौजूद है दुर्गेश और उत्साब भी काफी जादा दिखा जा रहा है बहुत शूर भी हो रहा है उनसे भी बात करने की कोशिश करिए दुर्गेश सुन पा रहे हैं ठीक है दुर्गेश के पाज जाएंगे लिकिन तस्वीर आपको लगातार दिखा रहे है पिसी सिस चीप कमलनाथ का इंतिसार किया जा रहे है तमाम कॉंग्रेस के लेडर मंच पर मौजूद है और देखे काफी संख्या में दूर दरास से करता पहुंचे हुए हैं जबाहर चौक से लेकर राजभवन तक पैदल कोच किया जाएगा किन सरकार की नीटों के खिलाप आज जो कॉंग्रेस के तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा है शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है जसमें सैक्लों की संख्या में कॉंग्रेस के कार करता और तमाम बड़े पताधिकारी मंच पर मौजूद हैं। कोशिश की जाएगी बिरुजगारी महंगाई और किन सरकार की नियुतियों के खिलाप आज कॉंग्रेस के तरफ से प्रदेश वापी प्रदर्शन बुलाया गया है। टेक है दुर्गेश इससे संपर्कनी हो पारा लेकिन कोशिश करेंगे उनसे बात करने की लेकिन तस्वीर लगातार आपको दिखा रहें। किन सरकार की नियुतियों के खिलाप लगातार प्रदेशन कॉंग्रेस की तरफ से किया जा रहा है। जो ले बढ़ते हैं कि ड्राइपूर में आज राजभवन मार्च करेंगी कॉंग्रेस प्रदेश प्रिभारी कुमारी स्चलजा सियम बगेल इस कारकन में शामिल होंगे। प्रदेश सर्दक्ष मोहन मरकाम सहित वरिस नेता शामिल होंगे। कॉंग्रेस की तरफ से राइपूर में प्रदेशन किया जाएगा। अंबेड कर चौप पर कॉंग्रेस आज धरना सभा करें। कॉंग्रेस पार्टी लगातार सरकार से जवाब मांग रही है। देश जवाब मांग रहा है। बहुत से लोग, मीडिया के भी कुछ लोग प्रयास कर रहे हैं। लेकिन जिस तरह से यहाँ पर सब की आवाज दबा दी जाती है। हम उसी से संबंधित आज मेमरांडम गवर्नर साहब को देना चाहेंगे। देश भर में इस मुद्दे को उठाया गया है, आज उठा रहे हैं। और हम आगे भी इन बातों को उठाते रहेंगे। और आज कॉंग्रेस पार्टी पूरे देश में धरना प्रदर्शन करते हुए गवर्नर हाउस का राजभवन की और जाएगे।